नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों, आज है 6 दिसंबर और आज हम डिस्कस करेंगे 6 दिसंबर के कुछ करंट अफेयर्स पॉइंट्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो सेशन। सो गाइस, यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन निकल कर आ रहा है वह है, हाल ही में ममता बनर्जी ने किसकी 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में माजरे हाट ब्रिज का नाम बदलकर जय हिंद पुल कर दिया है? जी हाँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। अभी हाल ही में ममता बनर्जी ने, जो कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं, इन्होंने किस की किस महापुरुष की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में माजरे हाट जो ब्रिज था, जो कि नवनिर्मित ब्रिज था, उसका नाम बदलकर ने वो जो है जय हिंद पुल कर दिया है। तो आंसर दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा आपका option number three, Netaji Subhash Chandra Bose. Option number three यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर अगर बात करते हैं जो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, इन्होंने सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में कोलकाता में नवनिर्मित माजरे हाट ब्रिज का नाम बदलकर जय हिंद पुल कर दिया है। ठीक है दोस्तों, ये जो पुल है ये 650 मीटर लंबा है। इस नए पुल को जो एक पुराने पुल के स्थान पर बनाया गया है, जो कि सितंबर 2018 में ढह गया था। दोस्तों यहाँ पर बात की गई है पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल के जो मुख्यमंत्री हैं वो है ममता बनर्जी और जो वहाँ के राज्यपाल हैं वो इस समय हैं जगदीप धनखड़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, हाल ही में नौसेना अभ्यास पैसेक्स भारतीय और किस देश की नौसेना के बीच किया जा रहा है? तो दोस्तों अभी हाल ही में जो नौसेना अभ्यास है पैसेक्स, वो भारतीय और किस देश की नौसेना के बीच किया जा रहा है? तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा, जो नौसेना अभ्यास है ये भारतीय और रूस की नौसेना के बीच में किया जा रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है दोस्तों, ये जो अभ्यास है ये दोनों नौसेनाओं के बीच अंतर को कम करने, तालमेल में सुधार करने और सर्वोत्तम प्रयासों को आत्मसात करने में मदद करेगा। ठीक है दोस्तों, ये जो अभ्यास है इसमें उत्पन्न उन्नत सतह और पनडुब्बी रोधी युद्ध अभ्यास, हथियार फेयरिंग, सीमा सीमांशिप अभ्यास और हेलीकॉप्टर संचालन भी शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लोबल टीचर प्राइज 2020 जीतने वाले पहले भारतीय कौन हैं? तो दोस्तों अभी हाल ही में बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है, यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज है ये। अभी हाल ही में ग्लोबल टीचर प्राइज जो जीतने वाले पहले भारतीय हैं वो हैं रणजीत सिंह दिसाले। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है। ग्लोबल टीचर प्राइज 2020 महाराष्ट्र के सोलापुर जिले के परित्तेवाड़ी गांव की जिला परिषद प्राथमिक विद्यालय के एक सरकारी टीचर यानी सरकारी शिक्षक रणजीत सिंह दिसाले को वर्ष 2020 के वर्ष 2020 के ग्लोबल टीचर पुरस्कार के लिए चुना गया है। दोस्तों ये जो है वह इस पुरस्कार को जीतने वाले पहले भारतीय हैं, जिसमें एक मिलियन डॉलर यानी कि 7.4 करोड़ रुपए की पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है।
दोस्तों यहाँ पर अगर बात करते हैं, ये खबर हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्यों है, क्योंकि यहाँ पर जो रणजीत सिंह है जिन्होंने ये पुरस्कार जीता है, जिन्हें सेवन पॉइंट फोर करोड़ रुपए की पुरस्कार राशि प्रदान करनी है, प्राप्त होनी है, उन्होंने क्या किया है कि रणजीत सिंह ने पुरस्कार की आधी राशि को दुनिया भर से चुने गए नौ फाइनलिस्टों के साथ साझा करने की घोषणा करके इतिहास रच दिया है, जिसमें प्रत्येक प्रतिभागी को लगभग पचपन हज़ार डॉलर प्राप्त होंगे। तो ये बहुत ही बड़ा उन्होंने काम किया है। उन्होंने जो नॉट फाइनलिस्ट किए गए थे लोग, उनको क्या किया है, अपनी पुरस्कार, आधी पुरस्कार राशि उन सभी के साथ यहाँ पर साझा करके एक बड़ा सा इतिहास रच दिया है। ठीक है, इसके साथ ही वह पुरस्कार इतिहास में फाइनलिस्ट के साथ पुरस्कार राशि साझा करने वाले पहले विजेता भी बन गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने टाइम मैगजीन का पहला kid of the year award जीता? तो दोस्तों अभी हाल ही में टाइम मैगजीन ने पहला किड ऑफ द अवार्ड जारी किया है, जिसे जीतने वाली पहली जो व्यक्ति हैं वो है गीतांजलि राव, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं। तो भारतीय मूल की अमेरिकी युवा वैज्ञानिक और आविष्कारक गीतांजलि राव को प्रतिष्ठित टाइम मैगजीन द्वारा पहले kid of the year award के लिए चुना गया है। यह पहला मौका है जब टाइम मैगजीन के द्वारा किड ऑफ द ईयर पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, गीतांजलि ने लो, लोगों विशेषकर बच्चों की मदद करने, ओपियोड की लत और साइबर बुलिंग से लड़ने के लिए किडनी नामक एक एप्लीकेशन विकसित की है। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा टाइम मैगजीन के बारे में जान लेते हैं। तो जो टाइम मैगजीन है इसका जो मुख्यालय है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में है और टाइम मैगजीन के जो संपादक हैं ये एडवर्ड फेल्सनथल, ठीक है, एडवर्ड फेल्सनथल है। टाइम मैगजीन का जो पहला अंक है ये तीन मार्च दो उन्नीस सौ तेईस को प्रकाशित किया गया था। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, किसके द्वारा हाल ही में पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के जीवन पर लिखी पुस्तक का विमोचन किया गया है? तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन है आपका कि किसके द्वारा अभी हाल ही में जो पूर्व राष्ट्रपति हमारे रहे हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, उन पर लिखी पुस्तक का विमोचन किया गया है। तो आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा एम वेंकैया नायडू। एम वेंकैया नायडू ने अभी हाल ही में, यानी कि हमारे देश के जो उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू, उन्होंने अभी हाल ही में पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के जीवन पर लिखी पुस्तक का विमोचन किया है। ठीक है दोस्तों, ये जो पुस्तक है, ये पुस्तक का नाम है forty year with Abdul Kalam untold stories. ठीक है, इस शीर्षक से इस किताब का विमोचन यहाँ पर किया गया है। फिर से मैं बोल देता हूँ यहाँ पर forty year with Abdul Kalam untold stories. ठीक है, इस पुस्तक का दोस्तों जो लेखक लेखन है वो डॉक्टर ए शिवथानु पिल्लई ने किया था। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस पुस्तक के लेखक कौन है, वो है डॉक्टर ए शिवथानु पिल्लई। ठीक है, पुस्तक जो है ये किसके द्वारा प्रकाशित की जा रही है, तो ये जो पुस्तक है किस प्रकाशन के द्वारा प्रकाशित की जा रही है इसके बारे में जान लेते हैं। तो ये जो पुस्तक है ये पेंटागन प्रेस एलएलपी द्वारा प्रकाशित की जा रही है। ठीक है, और इसकी प्रस्तावना को भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने लिखा है। दोस्तों ये कौन सी ऐसी पुस्तक है जिसकी प्रस्तावना को प्रणब मुखर्जी ने लिखा है, तो यही जो पुस्तक है forty years with Abdul Kalam untold story, इसकी जो प्रस्तावना है इसको भारत के जो पूर्व राष्ट्रपति रहे हैं प्रणब मुखर्जी, इन्होंने लिखा है और इस पुस्तक को पेंटागन प्रेस एलएलपी द्वारा प्रकाशित किया जा रहा है।
दोस्तों, ये जो पुस्तक है, इस पुस्तक में doctor A P J Abdul Kalam के जीवन का पहला विवरण दिया गया है, जिन्हें सरलता, ईमानदारी और ज्ञान का प्रतीक बताया गया था। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय वॉलंटियर दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, जो अंतर्राष्ट्रीय वॉलंटियर दिवस है, ये आपका पाँच दिसंबर को मनाया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर फोर सही आंसर यहाँ पर हो जाता है। इंटरनेशनल वॉलंटियर डे यानी कि आईवीडी यानी अंतर्राष्ट्रीय वॉलंटियर दिवस, जिसे international volunteer day for economic and social development अर्थात आर्थिक और सामाजिक विकास के अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये हर साल पाँच दिसंबर को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। इस बार की जो थीम है इसकी, वह है together with together we can through volunteer. ठीक है, इस बार इसकी जो थीम है, ध्यान रखिएगा, वो है together we can through volunteer. ठीक है, आईवीडी यानी कि इंटरनेशनल वॉलंटियर डे जो है, ये अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है, इसको जो है संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अठारह में घोषित किया गया था। तो ध्यान रखिएगा कब से स्टार्टिंग की गई थी इसकी, अठारह में इसकी स्थापना की गई थी, इसको घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अंतर्राष्ट्रीय, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है यहाँ पर, एक मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय मृदा दिवस कब मनाया जाता है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी। जो अंतर्राष्ट्रीय मृदा दिवस है हमारा, ये पाँच दिसंबर को मनाया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। वर्ल्ड सॉइल डे यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मृदा दिवस जो है, ये मानव कल्याण, खाद्य सुरक्षा और पारिस्थितिकी प्रणालियों के महत्वपूर्ण मिट्टी की गुणवत्ता के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल पाँच दिसंबर को मनाया जाता है। ठीक है, खाद्य और कृषि संगठन यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के अभियान keep soil alive protect soil biodiversity, keep soil alive protect soil biodiversity का उद्देश्य जो है वो स्वस्थ पारिस्थितिकी प्रणालियों और मानव कल्याण को बनाए रखने के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। पाँच दिसंबर की तारीख का जो चयन है, मतलब कि यहाँ पर क्यों पाँच दिसंबर से यहाँ पर मनाया जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय मृदा दिवस, तो इसके बारे में अगर हम जानने की कोशिश करें तो जो पाँच दिसंबर की तारीख का जो चयन हुआ है, ये थाईलैंड के जो राजा, दिवंगत राजा एच एम राजा भूमिबोल अदुल्यादेज, ठीक है, इनके आधिकारिक जन्मदिन को चिन्हित करने के लिए किया गया है, जो इस पहल के मुख्य समर्थकों में से एक हुआ करते थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा पूर्व पीएम आई के गुजराल के सम्मान में डाक टिकट जारी किया गया है? तो दोस्तों अभी आई के गुजराल जो हमारे पूर्व पीएम रह चुके हैं, तो इनका जो है, इनके सम्मान में एक डाक टिकट जारी किया गया है और ये किसके द्वारा जारी किया गया है? तो अभी जो हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू, इन्हीं के द्वारा ये डाक टिकट यहाँ पर जारी किया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। जो हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू जी, इन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भारत के दिवंगत प्रधानमंत्री और स्वतंत्रता सेनानी आई के गुजराल यानी कि इंद्र कुमार गुजराल के सम्मान में एक स्मारक सिक्का, स्मारक डाक टिकट जो है जारी किया है। आई के गुजराल भारत के बारहवें प्रधानमंत्री थे। उन्होंने अप्रैल उन्नीस से मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे के दौरान प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार संभाला था। उनका दोस्तों जो जन्म है ये 1919 में झेलम, जो कि अब पाकिस्तान में है, यहाँ पर हुआ था। ठीक है, भारत के विदेशी मंत्री, भारत के विदेश मंत्री के रूप में उनके कार्यकाल के दौरान आर के गुजराल ने पांच सिद्धांतों का सेट गुजराल सिद्धांत जारी किया था, जो भारत के तत्कालीन पड़ोसियों के साथ विदेशी संबंधों के संचालन के लिए थे। साल 2012 में फेफड़ों में संक्रमण के कारण उनकी डेथ हो गई थी। तो ये थे दोस्तों यहाँ पर आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पॉइंट्स। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं इसी सीरीज के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।